बगवान बुद्ध और सनीवार ये जो सनीवार है बाद में इसको शनीवार किया गया क्योंकि पाली के अंदर तो शे होता नहीं, से होता है तो ये पाली में बुद्ध के समय में सनी था सनीवार और सनी को जो बोलते हैं, इसको सनी बोलते हैं सन्नी निकट या सन्नी कट या सन्नो सन्नी करके कैई वार इसका पाली में जिकर है इसका मतलब होता है संग सानिध्य नीचे यानि सन्नी संग का मतलब हम किसी की छतचाया में हैं हम किसी के साथ हैं, हम किसी के नीचे हैं, हम किसी के निकट हैं तो यह जो यह सनी वार है बेसिकली यह संग वार है संग वार का मतलब है कि उस दिन इस्पेशल रूप से सारे लोगों की असंबली होती थी असंबली का मतलब है कि मगद में भगवान बुद्ध के छित में जहां जहां लोग रहते थे सनीवार के वीकेंड के दिन, यानि सनीवार जो दिन था, वो इस बात के लिए था कि सारे लोग संग संग रहेंगे, साथ साथ कहेंगे, उसनल काम नहीं होता था सब आपस में बास्चीत करते थे, एक दूसरे का दुख और दर्द बांटे थे, धंब को सीखते थे कहीं कोई मुसीवत आती है, तो उसका मुकाबला करते थे, ये दिन उनका अरिजर होता था मौज मस्ती का, एक दूसरे की समस्यां सुलंगे का, एक दूसरे से मिलने का, ये सामाजिक दिन था इसलिए इसे दिन ये सब जब इखटे होते थे, तो जो इनके दुसमन थे, वो बढ़ा कामते थे क्योंकि जब समू के एकटा होता है कहीं और कहीं कोई समस्या आती है तो समू में कुछ जोसीलिय लोग भी होते है और जो सिलिए लोग अगर एक कदम ऐसा उठा ले हैं कि जो समस्या आई है आउ समस्या वो देखते हैं डंडे-बंडे के साथ में तो फिर वो समस्या करने वाला भी गाया हो जाता है और समस्या भी गाया हो जाती है इसलिए 6 दिन तक जो समासा आती थी 7 दिन आटोमेटिक वो सनिवार को सबके साथ संग वार को संग जो साथ रहते थे वो अपने आपी खतम हो जाती थी और ये सनिवार का दिन सारे दुनों में सबसे महत्पूर दिन है जो मैंने 7 दिन पहले भी बताया है सब्ताहिक करके जो मैंने बताया है इसको बाद में सब्ताहिक बोलते हैं तो इसको बाद में चुकि जब धंग चला गया उन लोगों की ताकर चली गई और जो बाहर से लोग आयते वो पाफूर लोगे तो वो इस सनी जो वार है इसको उन्होंने गोशित कर दिया कि ये सबसे डेंजरस दिन है सबसे खराब दिन है बागी सब दिन ठीक है मगर सनीवार को बच के रहना है सनीवार को घर से बाहन दे निकलना है सनीवार को अपनी जान बचानी है सनीवार को दुबक के रहना है सनिवार को कोई हाथ ना लग जाए क्योंकि पापकर्म किया है उन्होंने पापकर्म किया है हाथ लगेगा तो पिटेगा उस दिन वो सालोग इखटे हो जाते थे तो इसलिए उन्होंने सनिवार को घुशित किया और जब सत्ता गई यहां के लोगों की तो सनिवार का दिन को मनुझ गोशित कर दिया, सनिवार के दिन को खराब गोशित कर दिया और सनिवार को जो लोहे का दिन है वो इसलिए है क्योंकि सनिवार को जो यहां के लोगे खटे होते थे वो अपने जो सत्थक थे, सत्थक माने जो सस्त्र थे, वैपन थे या सत्थक दंड यानि कि जो सस्त्र वाला डंडा होता था, बल्लम या भाला, उसको साफ करते थे, उसको चमकाते थे, उसको चितर ऐसे देखते थे, तो इसलिए सनिवार बहुत ज़्यादा विनाशकारी और गोशित दिन ऐसा हुआ कि उसको कहने लगे सनी चराय चड़ रहा है यानि कि इसके उपर तो सनी चरदा है ये तो कोई न कोई नुक्सान कर देगा आज भी सनीवार को और लोहे को देखके लोग घवर आते हैं और परिसान होते हैं ये भगवान बुद्ध के काल में बहुत ही बढ़िया और बहुत ही बढ़िया दिन आता जो भगवान बुद्ध को मानते हैं पाली को मानते हैं या भावासाव मेटकर के फॉलोवर हैं उनको सनीवार के दिन वही पुरानी परंपरा के नुसार अपनी संगोश्टियां अपनी मीटिंग अपने संगी बात हैं अपने धमकी वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे अपने tutor पे, या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप youtube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है, हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है, उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद धन्मा शर्ना गचा में धन्मा शर्ना गचा में संघंशरनंग गच्छा में बुतंशरनंग गच्छा में